Hello friends, welcome to our channel. एक बार पुनः नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो आज हम लॉ से रिलेटेड बात करेंगे Revenue Court, राजस्व न्यायालय और रेवेन्यू ऑफिसर, राजस्व अधिकारी। तो आइए हम शुरू करते हैं Revenue Court, राजस्व न्यायालय। इनको ऐसे समझिए कि ग्रामीण या शहरी क्षेत्रों में एग्रीकल्चर लैंड या नॉन एग्रीकल्चर लैंड, इस प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री, दाखिल खारिज प्रोसीडिंग, एग्रीमेंट, पट्टा, अवैध कब्जा वसूली एंड भू राजस्व वसूली, ये आदि जो प्रक्रिया हैं, इन इनके मुकदमों की सुनवाई या वादों का निपटारा या ऐसे केसेस का डिस्पोजल Revenue Court में होता है। Revenue Court को Uttar Pradesh Revenue Code 2006 की सेक्शन फोर सब सेक्शन सिक्सटीन में व्यवस्था दी गई है कि कौन अथॉरिटीज़ Revenue Court है। इसके, इस सेक्शन के अनुसार आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, स्क्रीन पर आप देखेंगे कि नंबर एक से लेकर के नंबर पंद्रह तक, यानी board, commissioner, additional commissioner, collector से लेकर के नंबर पंद्रह यानी नायब तहसीलदार तक, ये Revenue Court की श्रेणी में आते हैं। ये व्यवस्था सेक्शन फोर बताती है। इसमें आरआई शामिल नहीं है। नंबर सिक्सटीन पर जो रेवेन्यू इंस्पेक्टर है, जिसे राजस्व निरीक्षक कहते हैं और क्षेत्रीय भाषा में हम कानून गो भी कहते हैं, इनको Revenue Court नहीं माना गया है। पहले आता है रेवेन्यू बोर्ड, पहले आता है बोर्ड या रेवेन्यू बोर्ड, एक ही बात है। कहीं कहीं कभी हम बोर्ड लिखते हैं, कहीं कहीं हम इसको रेवेन्यू बोर्ड भी लिखते हैं, राजस्व परिषद, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर्स और जुडिशल मेंबर्स से मिलकर के बना होता है और ये Revenue Court की हाईएस्ट अथॉरिटी है और इसकी Revenue Court की सबसे लोअर कोर्ट या लोअर अथॉरिटी होती है नायब तहसीलदार की कोर्ट, नायब तहसीलदार की अदालत, जो तहसील में होती है, तहसील स्तर पर होती है। तो ये समझिए नंबर एक बोर्ड, कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर से लेकर के नंबर पंद्रह नायब तहसीलदार तक सभी कोर्ट, सभी अदालतें अपने अपने लेवल पर केस वर्क करती हैं और वादों की सुनवाई और डिस्पोजल, मुकदमों का निपटारा करती हैं। ये हमें यूपीआरसी 2006 की सेक्शन फोर सब सेक्शन सिक्सटीन बताती है।
तो एक कोर्ट की बात जहाँ तक चली तो मुझे एक बात याद आई, एक हाई कोर्ट की रूलिंग है कि in the court presiding officer and advocates both are also officers, यानी पीओ और एडवोकेट्स कोर्ट के अंदर जब तक हैं, केस वर्क कर रहे हैं, तो वे दोनों लोग ही ऑफिसर्स की श्रेणी में आते हैं। यानी जो पीओ को, प्रेजाइडिंग ऑफिसर को जो सुविधा मिलेगी वो उस वकील को भी सुविधा दी जाएगी। ये रूलिंग है हाई कोर्ट की। तो नेक्स्ट हम चलते हैं रेवेन्यू ऑफिसर, राजस्व अधिकारी। यूपीआरसी 2006 की सेक्शन 4 सब सेक्शन 17 में ये प्रोविज़न है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि नंबर 2 से लेकर के ये 4 सब सेक्शन 17 बताती है, नंबर 2 से लेकर के कमिश्नर से लेकर के नंबर 16 तक, रेवेन्यू इंस्पेक्टर तक, ये सब रेवेन्यू ऑफिसर की श्रेणी में आते हैं। इसमें बोर्ड शामिल नहीं है। रेवेन्यू इंस्पेक्टर जो कानूनगो है, ये रेवेन्यू ऑफिसर तो माने जाते हैं, लेकिन रेवेन्यू बोर्ड, Revenue Court नहीं है। ध्यान रहे, इसमें, इसमें रेवेन्यू, रेवेन्यू ऑफिसर में, रेवेन्यू ऑफिसर में बोर्ड शामिल नहीं होते, लेकिन रेवेन्यू इंस्पेक्टर शामिल होते हैं। तो बात आती है, आप कहेंगे कि नंबर, अगर बोर्ड नंबर 1 बोर्ड और नंबर 16 आरआई को अगर छोड़ दिया जाए तो आप बाकी सबको बोर्ड भी कह रहे हैं, Revenue Court भी कह रहे हैं और सभी को रेवेन्यू ऑफिसर्स भी कह रहे हैं। तो आइए इस डाउट को क्लियर करते हैं। आदरणीय मित्रों, लैंड रेवेन्यू यानी भू राजस्व वसूलने के लिए चैम्बर में बैठकर अवैध कब्जा रोकने के लिए कोई ऑर्डर पास करना, किसी एप्लीकेशन पर कोई ऑर्डर करना, अवैध अतिक्रमण रोकने या हटाने के लिए कोई मुतफर्रिका ऑर्डर कर देना और अवैध निर्माण रोकने के लिए, या ऐसा मानिए कि कोई सुपीरियर कोर्ट का कोई ऑर्डर है जिसको, जिसकी एंट्री रेवेन्यू रिकॉर्ड में दर्ज होनी है, तो वो भी उस रेवेन्यू रिकॉर्ड में अंकन करने के लिए जो अधिकारी उस पर ऑर्डर करता है दर्ज का, दर्ज करने का, ये सब काम रेवेन्यू ऑफिसर्स का होता है, ये रेवेन्यू ऑफिसर करता है। इसमें कभी-कभी वो एडमिनिस्ट्रेटिव, अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर का भी यूज़ करता है, तो वह रेवेन्यू ऑफिसर होता है। किंतु जब वही ऑफिसर अदालत यानी कोर्ट में बैठता है और लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड मुकदमों की सुनवाई करता है या ऑर्डर कोई पास करता है, तो वह Revenue Court होता है। फॉर एग्जाम्पल, किसी व्यक्ति ने किसी ग्राम समाज की भूमि पर, संपत्ति ग्राम समाज पर कोई अवैध कब्जा कर लिया है या कर रखा है या करना चाहता है, करने की फिराक में है, तो और उसके खिलाफ हल्का लेखपाल ने धारा सड़सठ की कार्रवाई करते हुए उसकी रिपोर्ट कोर्ट में, तहसीलदार कोर्ट में दे दी है और वो मुकदमा विचाराधीन है। तो उस मुकदमे की जो सुनवाई करता है तहसीलदार, तो वो उस समय Revenue Court होता है। और वो रेवेन्यू ऑफिसर कब बन जाता है? देखिए, जब उसी मुकदमे में मान लिया वो मुकदमा डिक्री हो गया उसके खिलाफ, उसके खिलाफ दस हज़ार रुपये की सपोज that क्षतिपूर्ति का आदेश दिया और वो उसमें उसको बेदखल कर दिया गया, कब्जा मुक्त करने के आदेश पारित कर दिए गए, तो ये तो Revenue Court का काम था। लेकिन जब इसी आदेश की कंप्लायंस के लिए वो अधिकारी जाता है कब्जा हटवाने के लिए या वसूली के लिए, तो वो रेवेन्यू ऑफिसर होता है। ये अंतर आपको, ये डाउट शायद क्लियर हुआ होगा, इसको ऐसा भी मान सकते हैं। एक बात और कि तहसीलदार की बात अगर हम करें तो तहसीलदार क्या है, Revenue Court भी होता है और रेवेन्यू ऑफिसर भी होता है। जब वो अपने चैम्बर में बैठकर कार्य करता है या अपनी कार में बैठकर भी कोई किसी दरखास्त पर कोई ऑर्डर करता है, इवन वो अपने आवास पर बैठकर कोई काम करता है, तो उस समय वह रेवेन्यू ऑफिसर होता है। बट जब वो Revenue Court में तभी माना जाएगा जब वो ओपन कोर्ट में बैठकर मुकदमों की आवाज़ लगे, उसमें मुकदमे पेश हो, मुकदमे में सुनवाई और कार्रवाई हो, तब वो Revenue Court कहलाएगा। तो मे आई क्लियर? यदि हम दोनों में Revenue Court और रेवेन्यू ऑफिसर में डिफरेंस की बात करें, difference between revenue court and revenue officer, then तो एक इम्पोर्टेंट बात आती है, बोर्ड यानी रेवेन्यू बोर्ड जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर और जुडिशियल मेंबर से बना होता है, Revenue Court तो होता है बट रेवेन्यू ऑफिसर नहीं होता। ये बात यूपीआरसी 2006 में मेंशन है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात आप देख रहे हैं स्क्रीन पर नंबर 16 जो आप देख पा रहे हैं कि रेवेन्यू इंस्पेक्टर, राजस्व निरीक्षक, जिसे क्षेत्रीय भाषा में हम कानूनगो भी कहते हैं, वो Revenue Officers की श्रेणी में तो आता है किंतु Revenue Court नहीं है। अर्थात उसे कोई अदालत में बैठकर कोई मुकदमे सुनने की, की, की पावर नहीं है, उसका वो अधिकार नहीं है। और एक और बड़ी बात जो यूपीआरसी 2006 में ही रेवेन्यू ऑफिसर को पावर दी गई है, रेवेन्यू इंस्पेक्टर को पावर दी गई है Revenue Officers की, यानी 2016 से पहले रेवेन्यू इंस्पेक्टर यानी कानूनगो रेवेन्यू ऑफिसर नहीं होता था। और वो पावर क्या है? वो पावर ये है कि यूपीआरसी 2006 की धारा बत्तीस, थर्टी टू, सेक्शन थर्टी टू में ये प्रोविज़न दिया गया है, ये अधिकार रेवेन्यू इंस्पेक्टर को दे दिया गया है कि किसी रेवेन्यू रिकॉर्ड में कोई गलती, सेवन गलती, त्रुटि या लोप, किसी का नाम में कोई गलती है या किसी का नाम अधूरा छूट गया है, मान लिया मेरा नाम कमलवीर सिंह है तो उसमें छोड़ दिया गया कमलवीर सिंह छोड़ दिया गया है या वीर छोड़ दिया गया है, तो इस प्रकार की गलती, एक अंक की बिंदी, एक आकार डंडा, एक मात्रा हटाने के लिए भी पहले हमें एसडीएम कोर्ट में तैंतीस बटे उनतालीस में मुकदमा करना होता था या तहसीलदार लेवल का अधिकारी उसमें दुरुस्त करने के लिए सक्षम नहीं होता था। बट ये पावर सेक्शन 32 में रेवेन्यू इंस्पेक्टर को दी गई है कि वो एक आर्डर कर सकता है उसको दुरुस्त करने का, और वो उसी प्रकार से रिकॉर्ड में दर्ज होता है जैसे किसी अन्य या सुपीरियर कोर्ट का रेवेन्यू रिकॉर्ड में इंदराज किया जाता है किसी आर्डर का। तो ये पावर रेवेन्यू इंस्पेक्टर को रेवेन्यू ऑफिसर बना देती है। तो आप, मैं समझता हूँ, पहले इसको तहसीलदार से नीचे लेवल का कोई अधिकारी नहीं करता था दुरुस्ती। तो आप, मैं समझता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा और ये डाउट क्लियर हुआ होगा Revenue Court और Revenue Officers का। तो please Like, comments and subscribe. Thank you, thank you so much watching for video.